ऊपर ग्रीन ग्रीन। हाँ नमस्कार दोस्तों, कैसे हो सब आप लोग? मैं अंशुल गोयल आज के आपके इस सेशन में आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। जैसा कि बेटा आप सब लोगों को पता है कि आपकी जो स्क्रीन है उस स्क्रीन पर साफ साफ लिख रखा है BARC plant operator skill test. तो सबसे पहला क्वेश्चन तो ये है कि कई सारे बच्चों का कॉल्स है कि सर BARC के PLANT OPERATOR वाला जो हमारा एग्जाम लगा उसमें प्रैक्टिकल कौन-कौन से आएँगे, किस तरह के प्रैक्टिकल आने वाले हैं, क्या हम प्रैक्टिकलों को पूरा कर पाएँगे एक लिमिटेड टाइम के अंदर, क्या हम यदि स्कोर करते हैं तो प्रैक्टिकल क्या हम सीख सकते हैं क्या। दूसरा, कुछ बच्चों का कंफ्यूजन ये है कि सर यदि हम प्रैक्टिकल रिजल्ट आए और उसके बाद करें, तो ये छोटे-मोटे कई सारे आपके क्वेश्चन हैं, उनके एक एक क्वेश्चन को हम डिटेल से यहाँ डिस्कस करेंगे और आपके हर एक एक क्वेश्चन का जवाब देंगे। जितने भी बच्चे एक बार लाइव आ चुके हैं, सेशन को प्रॉपर शेयर करो और मैं हर एक बात को आपको बताने वाला हूँ। इन बातों को आप प्रॉपर नोट करना और सेशन में एंड तक बने रहना। कई सारी चीज़ें आपको यहाँ पता लगेगी, ये मुझे पक्का पता है। जितने भी बच्चों को कॉल है, लगभग सत्तर अस्सी बच्चों को कॉल है और सबका सबसे बड़ा क्वेश्चन है क्या हम सीख पाएँगे क्या, मतलब आप एग्जाम क्वालिफाई कर पा रहे हो, आपको ये कॉन्फिडेंस तो है, पर आपको सबसे बड़ा कॉन्फिडेंस, जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है ना, वो बेटा ये निकल कर आ रहा है कि क्या आप Trade test क्लियर कर सकते हो क्या, क्या आप अपनी स्किल को क्लियर कर सकते हो क्या। तो बेटा मैं आपको बोलता हूँ, प्रैक्टिकल चीजें को सीखना कंपेरेटिवली कंटेंट को सीखने या थ्योरेटिकल पार्ट को सीखने में बहुत कम टाइम लगता है। थ्योरेटिकल चीजें आपको कई बार याद करनी पड़ती है और कई बार जब पढ़ते हो जब जाके समझ में आने लगती है। तुम उस फेज को क्लियर करके आ रहे हो, पॉइंट समझना, तो यहाँ आप प्रैक्टिकलों को क्लियर करने में बहुत कम टाइम लगेगा। तो सबसे पहले तो अपने कॉन्फिडेंस को ओवर, अ, कम करें और इस चीज के लिए बिल्ड हो जाए कि आप प्रैक्टिकल सीख पाएँगे, ठीक है। तो प्रैक्टिकल के अंदर मैं आपको एक एक करके बातें बताता हूँ कि प्रैक्टिकल में जो आपके प्रैक्टिकल होंगे, प्रैक्टिकल आपके करवाए जाएँगे स्किल के अंदर जो है दो सब्जेक्ट को लेकर, जो आपने इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ क्लास के अंदर, इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास के अंदर जो फिजिक्स और केमिस्ट्री पढ़ी है, पॉइंट नोट करना, जो फिजिक्स और केमिस्ट्री पढ़ी है, फिजिक्स केमिस्ट्री के आपके प्रैक्टिकल होंगे। फिजिक्स केमिस्ट्री में कौन-कौन से प्रैक्टिकल होंगे, तो फिजिक्स केमिस्ट्री के बेटा आपके कहीं भी डिफाइन स्किल में नहीं किए कि कौन-कौन से प्रैक्टिकल होंगे। तो आपके इलेवेंथ और ट्वेल्थ के अंदर, क्लास इलेवन और क्लास ट्वेल्थ के अंदर जितने भी प्रैक्टिकल हुए हैं, क्लास इलेवन और क्लास ट्वेल्थ के अंदर जितने भी प्रैक्टिकल केमिस्ट्री और फिजिक्स को लेकर हुए हैं, वो सब एक-एक प्रैक्टिकल हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। एक-एक प्रैक्टिकल आप लोग हाथों से करोगे। मैं आपको लगभग परसों तक, मतलब आने वाले दो दिन तक, दो तारीख तक आपको अपनी जो लैब है उस लैब की भी एक वीडियो बनाकर प्रॉपर तरीके से दिखाऊँगा कि आपकी लैब कैसी है और कौन सी लैब में आकर आप प्रैक्टिकल करेंगे। ठीक है, तो ठीक है, फटाफट एक बार डेटा को आप शेयर करो, फिर हम एक एक पॉइंटों को डिस्कस करते हैं। अब क्वेश्चन ये है कि सर प्रैक्टिकल के अंदर इलेवन ट्वेल्थ के प्रैक्टिकल आएँगे, केमिस्ट्री के और फिजिक्स के इलेवेंथ के और ट्वेल्थ के। तो जो भी आपका इलेवन ट्वेल्थ में प्रैक्टिकल होते हैं उन सब की जानकारी आपको देंगे। एक बात और ध्यान रखना, प्रैक्टिकल जो आपके होंगे उस प्रैक्टिकल के साथ साथ आपको जिसको बोला ना इंटरव्यू, तो आपसे वहीं डेस्क पर वाइवा पूछ सकता है। जैसे इलेवन ट्वेल्थ क्लास के अंदर पूछता था, भाई जो भी आप प्रैक्टिकल कर रहे हो भाई उस प्रैक्टिकल को उठाकर कुछ भी पूछ लेंगे कि किसका वर्किंग प्रिंसिपल क्या है, ये कैसे वर्क करता है, ये जो आपके हाथ में इस इंस्ट्रूमेंट का नाम क्या है, इसको किस तरह से यूज करेंगे। तो कई सारे वाइवा के क्वेश्चन भी बन सकते हैं। उन वाइवा के क्वेश्चनों को भी हम PLANT OPERATOR की SKILL TEST में हम अच्छी तरह से आपको करवाने वाले हैं। जैसे कि सुनो, हम केमिस्ट्री की बात करते हैं। बेटा केमिस्ट्री के लैब आप लोग अच्छी तरह से याद होगी अपने बचपन की बात, इलेवन ट्वेल्थ क्लास में जो आपने केमिस्ट्री के लैब में गए, कई सारे अपन परख नली के अंदर वो केमिकल डालकर तरह तरह की रिएक्शन करते थे, वो सभी आपको कुछ न कुछ सॉल्यूशन आपको देंगे और उन सॉल्यूशंस को लेकर आपसे एक प्रैक्टिकल करवा रहे होंगे। ठीक है, तो देखो कुछ मैंने प्रैक्टिकल के नाम यहाँ मेंशन किए हैं। ये वो प्रैक्टिकल मैं आपको लेके आया हूँ जो कुछ बच्चे जो पिछली बार PLANT OPERATOR की एग्जाम में गए थे और उन्होंने एग्जाम को क्वालिफाई किया, अभी BARC में वो जॉब कर रहे हैं एज ए टेक्नीशियन। तो वहाँ से भी कुछ मुझे डेटा का हेल्प मिला, कुछ आपके सीनियर्स है उनसे भी मैंने डेटा लिया और इलेवन ट्वेल्थ में जो ऑलरेडी इस चीज़ के लिए एक्सपर्टाइज है प्रैक्टिकल्स के लिए, उनसे भी मैंने वो डेटा कलेक्ट करके आपके सामने कुछ प्रैक्टिकल्स का नाम लिखा है। बेटा ये जो प्रैक्टिकल्स का नाम मैं जो आपको लिख के दिखा रहा हूँ, ये प्रैक्टिकल पूरी की पूरी मैं पीडीएफ आपको आपके अपने टेलीग्राम ग्रुप में मैं डाल दूँगा, वहाँ से आप कलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि केमिस्ट्री की प्रैक्टिकल की बात करें तो द सरफेस केमिस्ट्री मतलब preparation of one lyophilic and one lyophilic solution. तो ये सॉल्यूशन किस तरह से आप यूज करेंगे वो आपको केमिस्ट्री के टीचर के साथ मिलकर वहाँ अपनी प्रैक्टिकल लैब में वर्कआउट करना है। ऐसे कई सारे आपके प्रैक्टिकल है, डायलिसिस ऑफ सॉल्यूशन, और यदि आप बात करें reaction of liquid, reaction between potassium, तो ये आपने वही नाम सुने होंगे जो आपके पहले केमिस्ट्री इलेवेंथ और ट्वेल्थ में किए। तो बेटा इन सभी केमिस्ट्री के जो भी आपके प्रैक्टिकल्स है, एक एक प्रैक्टिकल आपको स्क्रीन पर दिख रहे होंगे, इन सभी प्रैक्टिकलों को क्लास में करवाया जाएगा। तो ये जो भी आपको लिस्ट दिख रही है ना बेटा, ये सब प्रैक्टिकल आप करने वाले हैं, एक भी प्रैक्टिकल ऐसा नहीं है जो आपसे छूटेगा। इवन और कोई भी प्रैक्टिकल इसमें ऐड की गुंजाइश होती है तो मैं आपको दावे के साथ कहता हूँ कि आपको हर प्रैक्टिकल हम लैब में कराने वाले हैं। तो केमिस्ट्री के कुछ इस टाइप के प्रैक्टिकल है, जैसे कि रिएक्शंस है, ये कुछ सॉल्यूशंस है, वहाँ इनमें से कोई इनको सॉल्यूशंस आपको दे देगा, ये इन पॉइंटों को लेकर आपके क्वेश्चंस बनेंगे। तो ये जितने भी आपके सॉल्यूशंस है, इन सभी सॉल्यूशन की आपकी प्रैक्टिकल लैब में प्रैक्टिकल होंगे। बेसिकली प्रैक्टिकल जो होते हैं इन्हीं सॉल्यूशंस को लेकर होते हैं, ठीक है। और हम आगे निकल के आते हैं। तो ये तो लेबोरेटरी में किस तरह से ड्राइंग वगैरह करेंगे, ग्लास के लिए कार क्या होता है, वो क्वेश्चंस आपके बन सकते हैं। तो वो भी एक्सपेरिमेंट के लिए हम सब आपको टूल्स, जिसको हम यूँ दूसरी लैंग्वेज बोल सकते हैं टूल्स, तो जितने भी इक्विपमेंट आप यूज करेंगे हर इक्विपमेंट को आपको यूज करना सिखाएँगे, उसका नाम सिखाएँगे, किस तरह का यूज करेंगे वो भी सिखाया जाएगा। सी के सर यूट्यूब पर लाइव करवाओ। बेटा यूट्यूब पर प्रैक्टिकल लाइव पॉसिबल नहीं है। क्या गाड़ी आप लाइव चलाना सीख सकते हो? उसके लिए आपको कार में बैठना पड़ेगा, इसलिए प्रैक्टिकली पर, अ, पॉसिबल नहीं है। हाँ, मैं प्रैक्टिकली आपको यूट्यूब पर कुछ वीडियो ऐसी दिखा सकता हूँ कि भाई इस तरह से हम काम कर रहे हैं, पर आपको केमिकल डाल के कैसे बताऊँगा? केमिकल तो आपके हाथ में होना चाहिए, कितना एम एल लेना है वो आपको जब तक खुद के हाथ से नहीं करोगे ना कॉन्फिडेंस नहीं आएगा। तो ये पर्सनली मेरा कहना है कि आप आपके नियर बाई कोई भी प्रैक्टिकल लैब है वहाँ जाकर एक के प्रैक्टिकल सीख ले, ठीक है। और यदि कहीं से आपको कंफर्टेबल जोन फील नहीं हो रहा है तो आप बिल्कुल मोस्ट welcome, आप JEN Academy आ सकते हैं। इसी प्रकार बेटे आपके पूरे केमिस्ट्री के जो प्रैक्टिकल है, कई सारी लिस्ट मैंने आपको दिखाई। अब ऐसे ही आपकी फिजिक्स की प्रैक्टिकल की लिस्ट है। फिजिक्स में भी जो इलेवेंथ और ट्वेल्थ में जितने भी प्रैक्टिकल आपने किए वो एक एक प्रैक्टिकल आपके लैब में डिजाइन करवाएँगे। जैसे वही to find the resistance of a given wire using metre bridge and hence determine the specific resistance of the material. Material का रेजिस्टेंस कैसे फाइंड करेंगे, रेजोनेंस कैसे बनाएँगे, वो सब एक एक चीजें आप प्रैक्टिकल लैब में प्रॉपर तरीके से सीख रहे, सीख रहे होंगे। Easy club channel plant operator की सर फीस कितनी है? बेटा PLANT OPERATOR की जो फीस है वो डिस्क्रिप्शन में हम आपको कॉन्टैक्ट नंबर मैं दे दूँगा, आप कॉल करके आप सिस्टम से पूछ सकते हो। पहला पॉइंट ये है कि आपको सीखना है। दूसरी बात ये कि आपको जो सिखाएँगे उसकी पूरी इस बात की गारंटी है कि उससे बाहर नहीं आएगा। तीसरी बात ये केवल, केवल क्वालिफाइंग नेचर का है, तो बेटा क्वालिफाइंग नेचर को ध्यान में रखते हैं हम आपका हमारा पर्सनल BARC को लेकर, इसरो को लेकर, डीआरडीओ को लेकर बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा है। लास्ट में आईबी जीटीओ में भी हमने प्रैक्टिकल करवाए, तो आपको प्रैक्टिकल को लेकर कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। तो फीस मायने रखती, फीस आप, अ, कॉल करके पूछ लीजिएगा। अभी आपको प्रैक्टिकल इलेवन ट्वेल्थ के जो होंगे उनकी मैं आपको इंडेक्स पूरी बता रहा हूँ। और आगे देखते हैं तो आप आगे फिर देखो आपने कई सारे प्रैक्टिकल्स यहाँ देख रहे हैं, जैसे कन्वर्ट द गिवन गैल्वेनोमीटर और to find the frequency of the AC mains with sonometer activities. तो बेटा ये सब, अ, आगे जाकर तुम्हारे फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर यदि तुम मैथमेटिक्स लेते हो, सॉरी फिजिक्स लेते हो या बीएससी में भी आपने देखा होगा, बट आपका जो लेवल रहने वाला है वो इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ के रहने वाला है। बार बार मैं आपको बोल रहा हूँ और ये बात आपको अच्छी तरह से भी पता होगा।
सर कितने दिन का कोर्स रहेगा? बेटा आपका SKILL TEST का पर डे चार से पांच घंटे का चलेगा और चार से पांच घंटे का चलेगा। जो हमने आपका कोर्स प्लान किया है वो कुल मिलाकर 80 टू 90 आवर्स का किया है, 80 टू 90 आवर्स। अब 80 टू 90 आवर्स का मतलब ये है कि ये डिपेंड करेगा कि बच्चे की एक दिन में प्रैक्टिकल की कैपेसिटी क्या है या कितनी स्ट्रेंथ है कि प्रैक्टिकल वो कवर कर पाए, ये टाइम दे पाए। यदि बच्चे ने प्रॉपर पाँच से छह घंटे पर डे दिए तो वो प्रैक्टिकल आपके 15 डेज में प्यार से, बहुत तरीके से, बहुत सीख कर आप ओवर कर पाएंगे। यदि आपने थ्री आवर पर डे दे पाए तो वही प्रैक्टिकल आपका एक महीने में प्रॉपर होगा। तो मतलब 90 आवर्स का आपका ये वर्कशॉप रहेगा जिसमें पूरे प्रैक्टिकल डिटेल से फिजिक्स एंड केमिस्ट्री की दोनों की अपनी अलग-अलग लैब है, उनमें सिखाई जाएंगे। ठीक है बेटा, सीखे। सर मेरा BARC में 30 क्वेश्चन सही है, तो अच्छी बात है कि आपके 30 क्वेश्चन सही है। आ, और देखो मैं ये तो नहीं कहूंगा 30 क्वेश्चन देख करके आपका बहुत अच्छा स्कोर है, पर ये जरूर कहूंगा ठीक स्कोर है। तो इसमें आप देखो नंबर से भी कुछ नंबर से हो सकता है पास हो और हो सकता है कुछ नंबर से रह भी जाए, बट यदि आपके मैं और डेटा हूं बच्चों से मैं बात कर, डेटा जो मेरे पास है तो एवरेज क्वेश्चन बच्चों का 30 से लेकर 35 तक ही सही है, 30 से लेकर 35, बहुत कम लोगों का 40 से ऊपर जा रहा है, तो मतलब आप बिल्कुल एवरेज बॉर्डर पर हो। ठीक है, चलो और आगे देखते हैं। तो बेटा ये आप फिजिक्स के लैब प्रैक्टिकल जैसे बैटरी, रजिस्टर, की एमीटर, वोल्ट मीटर, कंपोनेंट, वो सभी प्रैक्टिकल, ये एक एक प्रैक्टिकल आप देख लो। इन सभी प्रैक्टिकलों की लिस्ट आपके सामने आपके ग्रुप में मैं शेयर कर दूंगा। ये हर एक प्रैक्टिकल आपको सिखाया जाएगा और इस बात की गारंटी है कि नेक्स्ट बैच जो भी बनता है उस बैच में आप खुद इस लेवल के रेडी हो जाओगे कि आप अदर स्टूडेंट को प्रैक्टिकल सिखा रहे होगे। जैसे माइक्रोस्कोप के अंदर भी पूछ सकता है to find the refractive index of a liquid by using concave mirror और कॉन्वेक्स मिरर और प्लेन मिरर। तो बेटा ये सब आपने इलेवन ट्वेल्थ में फिजिक्स में पढ़े हैं, साथ में ये वो प्रैक्टिकल है जो तुमने बंक मारे होंगे कई बार लैब अटेंड नहीं करके, अब आपको वही प्रैक्टिकल बंक नहीं मारकर क्लास अटेंड करके लैब में जाकर एक एक चीज सीखनी है। ठीक है, to draw the characteristics of curve of a Zener diode and determine its reserve breakdown voltage. तो जीनर डायोड कैसे काम करता है, ब्रोक, ब्रेक क्या बोल, ब्रेक डाउन वोल्टेज कैसे काउंट करेंगे, ये सब एक एक चीजें आपके एक्सपर्ट आपको प्रॉपर तरीके से आपकी प्रैक्टिकल लैब में आपको थ्योरी के साथ उस चीजों को प्रॉपर समझाते हुए प्रैक्टिकल करवा रहे होंगे। ठीक है, और किसी बच्चे का क्वेश्चन है तो पूछिए बेटा। इधर को वही एक्टिविटीज पूरा सब कुछ इसमें मैंने लिख ही दिया है।
आपको बोला गया the to study effect of intensity of light. Light के बारे में आपको लाइट में किस तरह के क्वेश्चन, बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं प्रैक्टिकल को लेकर बेटा, वो सब प्रैक्टिकल भी हम यहाँ करवाएँगे। तो ऑलमोस्टली बेटा आपने देखा होगा कि ये वो प्रैक्टिकल की लिस्ट है जो आपने देखी होगी, और ये लिस्ट ऐसा नहीं है कि कोई बहुत ज़्यादा मतलब, अ, सेंसिटिव है और ये मुझे ही मिली, ये आप भी फाइंड कर सकते हैं। बहुत बेसिक तरीका है, आप, अ, गूगल पे जाओ, इलेवन ट्वेल्थ, इलेवन ट्वेल्थ के फिजिक्स एंड केमिस्ट्री के प्रैक्टिकल जब डालेंगे तो एक लिस्ट ओपन आएगी, उस लिस्ट को आप देखेंगे तो ये वो लिस्ट वो यहीं से हमने बनाई है और इन्हीं की प्रैक्टिकल हम आपको करवाएँगे। और जो PLANT OPERATOR last time pass हुए, यदि उन बच्चों से भी डेटा लिया जाए तो वो डेटा भी इन्हीं प्रैक्टिकल की मिड में है, मतलब इन डेटाओं से ऊपर नहीं है। मैंने लिस्ट जब वेरीफाई करे तो उन्होंने बोला कि सर ये प्रैक्टिकल बच्चा करके आ गया, नॉलेज लेकर आ गया, तो उसका बाय बाय भी बहुत अच्छा क्लियर होगा और प्रैक्टिकल भी। तो आप और भी कुछ और भी चीज़ें हैं, एक्स्ट्रा बातें हैं, वो आपको लैब में लैब असिस्टेंट जो रहेंगे साथ में जो आपके एक्सपर्ट्स रहेंगे वो आपको सिखाते रहेंगे। तो बेटा ये पूरे प्रैक्टिकल्स है, इन पूरे प्रैक्टिकल्स की लिस्ट मैं आपके सामने शो अप कर चुका हूँ और यही प्रैक्टिकल जो है वो आपको मैं प्रैक्टिकल करवाने वाला हूँ। अब पॉइंट की बात यह कि ये जितने भी प्रैक्टिकल की मैंने आपको लिस्ट दिखाई है, तो बेटा आपके पास दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन इसकी पीडीएफ मैं आपको दे दूँगा टेलीग्राम ग्रुप के अंदर, टेलीग्राम ग्रुप की लिंक इसके डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और कोई भी कंफ्यूजन हो तो कॉन्टैक्ट नंबर है उस पर आप कॉल कर सकते हैं। तीसरी बात, इंपॉर्टेंट बात तीसरी ये है कि यदि आपका PLANT OPERATOR का एग्जाम, टेक्निकल का जो एग्जाम लगा है वो क्लियर होता हुआ दिख रहा है, यदि आपको 70% भी ऐसा कॉन्फिडेंस आ रहा है कि वो क्लियर हो जाएगा, 30% में डाउट है, तो बेटा रिस्क मत लेना। आपके नियर बाई जो भी बेस्ट प्रैक्टिकल लैब हो, जहाँ केमिस्ट्री और फिजिक्स के बेस्ट टू बेस्ट प्रैक्टिकल करवाते हो, वहाँ आप जाए, इस लिस्ट को आप ले जाए और लिस्ट को ले जाकर प्रैक्टिकल कर ले, ठीक है। पर प्रैक्टिकल किस तरह से एग्जाम में आते हैं उनसे इस चीज़ की नॉलेज लेते हुए एक एक प्रैक्टिकल को तरीके से समझे, बनने वाले एमसीक्यूज को क्लियर करें। और यदि आपके नियर बाई ये सुविधा नहीं बैठ पा रही है तो आपका अपना इंस्टीट्यूट JEN Academy, जो कि मेन टॉप फाटक जयपुर में है, यहाँ आपकी एक अपनी पर्सनल लैब है जहाँ फिजिक्स और केमिस्ट्री के एक एक प्रैक्टिकल बहुत अच्छी तरह बेहतरीन तरीके से, बहुत लाजवाब तरीके से आपके एक्सपर्ट आपके साथ एंटरटेनमेंट करते हुए एक एक प्रैक्टिकल को इस तरह से समझा देंगे कि नेक्स्ट डे सेम प्रैक्टिकल को यदि आपको भी सिखाना पड़े तो आप खुद सिखा देंगे, इस बात की गारंटी है। तो आपका जो अपना इंस्टीट्यूट है, ये जो कि JEN Academy, जो कि आप सबको चैनल का नाम है, वही इंस्टीट्यूट का नाम, ये JEN Academy जो इंस्टीट्यूट है, यहाँ आपका प्रैक्टिकल जो PLANT OPERATOR का प्रैक्टिकल है ये हम स्टार्ट करने वाले हैं चार तारीख से। तो बैच का जो टाइमिंग है, बैच का जो टाइमिंग है, बैच टाइम आपका जो रहेगा, बैच टाइम नहीं बोलकर बैच डेट बोल सकते हैं। बैच डेट जो आपकी रहेगी वो चार दिसंबर रहेगी। आप नोट करना कि चार दिसंबर से आपका इसका नया बैच स्टार्ट कर रहे हैं और ये स्पेशली ये जो बैच रहेगा वो PLANT OPERATOR के लिए रहेगा। किसके लिए रहेगा? PLANT OPERATOR के लिए। पहला पॉइंट ये। और फिर भी आप PLANT OPERATOR के लिए कहीं से बच्चा दूर से आना चाह रहा हो और रहने खाने की व्यवस्थाओं का कोई मैनेजमेंट बैठाना हो तो या अब तो आप अपने लेवल पे भी कर सकते हैं। यदि फिर भी यदि किसी को प्रॉब्लम आती है तो आप इन दो नंबरों पर, जो कि सिस्टम के नंबर है nine four six zero six two six five double eight and seven two two nine nine double zero nine double zero, इनसे आप कंप्लीटली जानकारी ले सकते हैं आपके खाने पीने रहने की, आपके प्रैक्टिकल की, प्रैक्टिकल कैसे करवाएँगे, कौन कौन करवाएगा, लैब कैसी है, रजिस्ट्रेशन। बेटा एक बात बोल देता हूँ, इसके जो रजिस्ट्रेशन है हमने एक स्लॉट तो पूरा फाइनल कर चुके हैं, दूसरा स्लॉट और हमने दो दिन के लिए ओपन किया है, एक तारीख और दो तारीख, दो दिनों के अंदर आप जो भी बच्चा ज्वाइन करना चाह रहा हो, सेलेक्ट अपने एडमिशन का, आपके रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस आप इन नंबर से जानकारी लेकर एडमिशन ले लें और चार तारीख से अपने बैच को कंटिन्यू स्टार्ट कर ले। आपकी सीट बुकिंग के लिए आपका रजिस्ट्रेशन अनिवार्य है और रजिस्ट्रेशन के प्रोसेस के लिए आप इन नंबरों पर कांटेक्ट करें। फिर भी यदि किसी बच्चे को कुछ पूछना है तो बेटा पूछ सकता है। सर SKILL TEST के लिए कितना टाइम मिलेगा? बेटा हम यहाँ आपको एक एक बिल्कुल जब तक खुद के हाथ से प्रॉपर प्रैक्टिकल नहीं करोगे ना तब तक हम आपको एक ही चीज सिखाएँगे, टेंशन मत लो, ठीक है। और कोई प्रॉब्लम है तो पूछिएगा, ठीक है बेटा। All the best, best of luck, धन्यवाद। फिर मिलेंगे एक नए, अ, इंफॉर्मेशन के साथ और आपकी लैब के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद। दस ग्यारह बच्चे आए, इससे ज्यादा बच्चे तो फिर।